NTSE नहीं हुआ तो हताश और निराश होने की जरूरत नहीं है। हमने भी उसके लिए सत्याग्रह करा था, गवर्नमेंट बॉडी से गुहार लगाई थी कि हमारे बच्चों का एग्जाम कराया जाए, पर किसी कारणवश शायद गवर्नमेंट बॉडी नहीं नहीं करा पाई, उनको दोष नहीं देते हैं, पर क्या हमने तैयारी करी थी? तो हमारी टीम ने चिंतन और मनन करा कि क्या करा जाए, जो बच्चे NTSE की तैयारी करी थे कैसे उनको उस तरह का एग्जाम दिलाया जाए, कैसे वैसे कॉम्पिटिशन खड़ा करा जाए। ये हमारी टीम ने करके दिखाया है, पर आपका साथ इसमें जरूरी है। कैसे मैं आपको बताता हूं। बिल्कुल सही सुन रहे हो, Motion एक नई चीज लेके आया है, virtual national talent search examination. ये इस बार Motion कंडक्ट करा रहा है। आप हमें एक तरीके से ऐसा मान लीजिए कि हम लोग बिल्कुल वैसे ही एग्जामिनेशन कराएंगे जैसे NTSE कराता। बिल्कुल सही सुना आपने। बस इसमें आपका साथ और सहयोग इसलिए चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा लोग इसमें पार्टिसिपेट करें। अच्छा, घबराओ मत, बिल्कुल टेंशन मत लो। हमने इसको बिल्कुल फ्री रखा है फर्स्ट स्टेज के एग्जाम को, और बिल्कुल कंडक्शन कराएंगे NTSE की तरह, और बिल्कुल फ्री रखा है ताकि आपको ये ना लगे कि हम पैसे से प्रभावित हो रहे हैं। हम आपको फ्री में ये देने वाले हैं। फर्स्ट राउंड जो आपका होगा NTSE का वो बिल्कुल फ्री होगा। शुरुआत में बात इसलिए ही बोल दी, नहीं तो कई लोग सोचेंगे भाई ये पैसे की बात होने वाली है। कोई पैसे की बात नहीं होने वाली, बात हो रही है क्योंकि हमारा भी कुछ कर्तव्य बनता है। हमने NTSE की क्योंकि सत्याग्रह की बात कर ली थी, सही बताऊं तो NTSE सत्याग्रह की बात करके मुझे लगा ये तो हुआ ही नहीं, अब क्या करें। तो हमने सोचा जिन बच्चों ने इन वीडियो को देखा था, जो बच्चे हमें जानते हैं, उनके लिए कुछ ना कुछ करना चाहिए। तो टीम ने बहुत बढ़िया अच्छे आइडिया के साथ आया। ये उसकी NTSE की वेबसाइट है जिसपे आप जा सकते हो, आपको दिखाई दे रहा होगा virtual NTS national talent search examination की आपको साइट दिखाई देगी जो कि Motion द्वारा प्रिपेयर्ड है। इसमें बिल्कुल स्टेज वन और स्टेज टू के दो एग्जाम्स होंगे, जैसे कि NTSE कंडक्ट कराता है। पेपर का बिल्कुल पैटर्न वैसा ही होगा, उसी लेवल का पेपर होगा, गारंटी लेता हूं अनबायस्ड पेपर होगा। अच्छा सर, क्या आप इसमें वो तो Scholarship भी देते थे स्टेज टू क्लियर करने के बाद, हम भी देंगे, घबराइए मत, हम भी देंगे। वो शायद बारह सौ साढ़े बारह सौ रुपए जो पर मंथ Scholarship दी जाती थी NTSE से, वो हम भी देंगे, घबराइए मत। पर आपको जाहिर सी बात है कि अब हमें प्रभावित करना पड़ेगा अपनी परफॉर्मेंस से। अगर आप वो कर पाए तो आपको जरूर होगा। सर हमें कैसे पता पड़ेगा प्रभावित? उसमें भी हमने बहुत निष्पक्ष बात रखी है। हमने अगर ऐसी बात करी, हमारी टीम से चर्चा हुई तो टीम ने यह बोला कि सर मान लीजिए कि सौ बच्चों में से दस बच्चे सेलेक्ट होते थे स्टेज वन में और उन दस में से एक या दो सेलेक्ट होते थे स्टेज टू में, तो हम भी ऐसा ही करेंगे। हो सकता है कि पहले दस लाख बैठते हो, हो सकता है हमारे टेस्ट में कुछ कम बैठे हैं, तो जिस प्रपोर्शन में स्टेज वन में सेलेक्ट होते थे और जिस प्रपोर्शन में स्टेज टू में सेलेक्ट होते थे, उसी प्रपोर्शन में हम नंबर ऑफ एस्पिरेंट्स को अभी भी सिलेक्शन करेंगे। तो ज्यादा से ज्यादा बच्चों को देना वो आवश्यक है, तभी वो जो नंबर ऑफ सिलेक्शन की संख्या है वो बढ़ पाएगी। ओके सर, चलिए भाई, तो NTSE का अपन एग्जामिनेशन करेंगे जैसे अपन करने वाले हैं। आइए, कब होने वाला था NTSE वो अलग बात है, अपन Virtual NTSE कर रहे हैं, बिल्कुल NTSE की तरह होगा। तो भाई virtual national talent examination Motion Education Private Limited once a year online, online होगा। पहला स्टेज वन जो एग्जामिनेशन आपका होने वाला है वो ऑनलाइन होने वाला है। कैसा होने वाला है? ऑनलाइन। ऑनलाइन होगा प्रॉक्टरिंग के थ्रू। उसका थोड़ा प्रोसेस आपको समझना पड़ेगा, उसमें मैं अभी नहीं जा रहा हूं। जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको टीम पूरा समझाएगी, आपका उसके लिए आपके पास डिफरेंट वीडियोस आएंगे, वो आपको दिखाई देंगे। जाहिर सी बात है mode of exam stage one online, stage two offline. Offline जो स्टेज टू होगा वो ऑफलाइन होगा, प्रेफरेबली कोटा होगा। संख्या ज्यादा हुई तो हम बाहर के शहरों में भी उसे शायद करेंगे, पर अभी वादा नहीं है। अभी स्टेज टू का जो टेस्ट होगा वो कोटा के लिए अलाइंड है, पर अगर ऐसा हो गया कि यूपी से बहुत सारे बच्चे आ गए हैं तो हो सकता है कि मैं किसी सेंट्रल लोकेशन पे स्टेज टू को कंडक्ट करें। स्टेज वन की एग्जाम डेट है 22 जनवरी, नोट कर लो 22 जनवरी। और जो स्टेज टू की डेट है वो है 9 अप्रैल, बिल्कुल स्टैंडर्ड फॉर्मेट में सही तरीके से। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, जैसे कि वहां पे रखा जाता है बिल्कुल वैसा का वैसा क्राइटेरिया यहां पर भी है कि आपको 60% से ज्यादा नाइन्थ में आपकी परसेंटेज होनी चाहिए। तो जब फॉर्म भरा जाएगा ये आपकी स्कैन कॉपी की मार्कशीट ली जाएगी, तभी आपके लिए टेस्ट फ्री होगा। सिलेबस की अगर बात करें तो आपको समझ में आएगा जो NTSE का जो नाइन्थ और टेंथ का स्टैंडर्ड सिलेबस है वो एग्जैक्ट चैप्टर बाय चैप्टर भी आपको नीचे लिंक में दिखाई देगा। पूरा हमने यहाँ नहीं लिखा है क्योंकि स्क्रॉल बहुत बड़ा हो जाएगा, तो आपको लिंक में और वो दिखाई देगा, आपको एक पीडीएफ दिखाई दी जाएगी जो आपको मिलेगी जिसमें आप नाइन्थ और टेंथ का सिलेबस दिखाई देगा। Virtual NTSE scholarship अगर अपन बात करें तो जैसा कि मैंने बोला कि जो बच्चे स्टेज वन क्लियर करके स्टेज टू तक चले जाएंगे उनको साढ़े बारह सौ रुपए per month, classes eleventh and twelfth for Motionites as well as non Motionites. अच्छा, ऐसा नहीं है कि मोशन वाले ही हैं ये सब, ये बेसिकली अब मोशन वालों के लिए बात नहीं हो रही है, ये बात हो रही है जितने ज्यादा बच्चे देंगे उतनी हमें फील आएगी कि हमने NTSE का एग्जाम दिया, क्योंकि हम प्रयास कर रहे हैं कि इसको वैसे ही कराया जाए जैसे कि NTSE कर, कराती है, और आपको scholarship भी वैसी मिलेगी, तो आपको फील भी वैसे आए। वो कराते तो बहुत अच्छा होता, पर नहीं करा रहे तो कोई बात नहीं, अपन करते हैं, अपना उन, अप, उनके कर्तव्यों का निर्वाह अपन करते हैं, बहुत बढ़िया। अगर अपन बात करें तो NTSE का Virtual NTSE exam के जो पैटर्न है, जैसा बिल्कुल वैसा पैटर्न होता है वैसे ही मैट के 100 मैक्सिमम नंबर्स और सेट के, जिसमें मैथमेटिक्स, साइंस और सोशल साइंस तीनों आती हैं, दो-दो घंटे के ये पेपर्स हैं, 120 120 मिनट के पैटर्न आप लोग पहले से भी जानते हैं, जो भी तैयारी कर रहे थे तो वही पैटर्न एग्जैक्टली फॉलो होगा, उसी लेवल का पेपर होगा। प्रयास करेंगे 100% वो एररलेस आपके पास तक पहुंचे। पेपर पैटर्न की अगर अपन बात करें तो अपने को समझ में आता है कि भाई पेपर वन और पेपर टू दोनों जो है ऑब्जेक्टिव बेस्ड होंगे। Paper pattern is same for stage one stage two. Stage one और स्टेज टू का पेपर पैटर्न बिल्कुल हम सेम रख रहे हैं ताकि कोई भी डायलेमा की स्थिति ना बने। तो paper is comprise of objective multiple choice questions, ये आप जानते हो एमसीक्यू टाइप आते हैं।
वो ऑनलाइन होगा स्टेज वन, स्टेज टू ऑफलाइन होगा। सभी करेक्ट आंसर के लिए एक नंबर मिलेगा और नेगेटिव की अगर अपन बात करें तो अपने को कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है स्टेज वन और स्टेज टू में। तो ये आपके पूरे पूरे प्रोसीजर हैं, हम इसे कैसे अप्लाई करें आपके लिए procedure stage one, stage two, stage three, stage four, stage five. ये जो मैं आपको पूरा का पूरा दिखा रहा हूं, ये आपको नीचे जो हमारा वेबसाइट लिंक है उसमें पूरा पूरा दिखाई देगा। तो मैं इसको बहुत एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूं, वेरी यूजर फ्रेंडली है, यूएक्स यूआई उसका बहुत बढ़िया बनाया गया है ताकि आप आराम से फॉर्म भर पाएं और टेस्ट को दे पाएं। तो तैयार हो जाइए Virtual NTSE exam के लिए। कब होने वाला है पहला स्टेज वन? लिख दो भाई बाईस को। कब होने वाला है? बाईस को। और दूसरा कब होने वाला है? नौ अप्रैल को। तो ज्यादा से ज्यादा संख्या में इसमें जुड़िए ताकि आपको रियल NTSE वाली फील आए। हमने अपने कर्तव्य का निर्वाह कर दिया है, अब आपका समय है अपने परिश्रम का परिचय देने का। जो आपने परिश्रम करा था NTSE के लिए सोच के, कोई बात नहीं, वो बोर्ड ने या गवर्नमेंट बॉडी ने नहीं कराया, हम आपके लिए लेके आए हैं। आशा करता हूं कि हमारा इनिशिएटिव बच्चों के प्रेम से प्रेरित जो है उसको आप सराहेंगे और अपना प्रेम प्रदान करेंगे। जरूर दीजिएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको अच्छा भी लगेगा और हम प्रयास करेंगे। इस मंच के माध्यम से मैं अपनी टीम का धन्यवाद भी देता हूं कि उन्होंने एक अच्छी पहल करी, क्योंकि मैं अकेला ये नहीं कर सकता था, पूरी टीम ने इसमें जान लगाई है। तो सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और हमारे साथ भी इतना प्रेम बनाए रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.